हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि डेली मॉर्निंग में हम लोग मॉर्निंग अपडेट लेकर आते हैं, जो कि पूरी तरीके से न्यूज़पेपर बेस होती है या ऑफिशियल नोटिस के बेस होती है। आप सभी लोगों को पता है कि मॉर्निंग में जब आप उठते हो तो आपको यहाँ पर सारी अपडेट मिल जाती है, यानी आपको कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। तो अगर आपको भी चाहिए बिल्कुल सही तरीके से अपडेट और ऑथेंटिक अपडेट, तो जो भी साथी नए हो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें। कौन कौन सी अपडेट हम लोगों के पास में आप लोगों को स्क्रीन पर दिख ही रही होगी, चाहे फिर वो CTET admit card को लेकर के हो, चाहे वो यूपी टेट परीक्षा को लेकर के हो। और आज जो है यूपी टेट परीक्षा को लेकर के बहुत सारी अपडेट है, तो चलिए एक एक करके हम लोग सारी अपडेट को देख लेते हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं आप सभी लोगों को कि CTET का जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है। तो अगर आप लोगों ने CTET का एडमिट कार्ड अभी तक नहीं देखा है तो आप लोग CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर आप लोग सरकारी जॉब फाइंड पर जाकर आप लोग इसको देख सकते हो। तो CTET का एडमिट कार्ड जो है जारी कर दिया गया है, आप लोग जाकर उसको देख लीजिएगा। वहीं पर हम बात करते हैं यूपीटीटी परीक्षा को लेकर के, तो बहुत सारी अपडेट आज के न्यूज़पेपर में है, तो एक एक करके हम लोग सारी अपडेट को देख लेते हैं। सबसे पहले अपडेट है कि कमेटी की रिपोर्ट के बाद ही बनेंगे टीटी के परीक्षा केंद्र। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 पेपर आउट होने के कारण निरस्त की जा चुकी पुनः परीक्षा कराने को लेकर शासन और विभाग फूंक फूंक कर कदम उठा रहे हैं। प्रमुख सचिव शासन ने सभी जिलाधिकारियों को पत्र भेजकर पूर्व प्रस्तावित परीक्षा केंद्रों का परीक्षण कराने का निर्देश दिया है। प्रमुख सचिव की ओर से जारी पत्र में कहा गया है कि जिलाधिकारी की अध्यक्षता में गठित जनपदीय समिति परीक्षा केंद्रों के निर्धारण एवं परीक्षा को सुचितापूर्ण ढंग से संपन्न कराने के लिए पूर्व प्रस्तावित केंद्रों का परीक्षण करने, अगर इन परीक्षा केंद्रों को बदलने की जरूरत है तो संशोधित परीक्षा केंद्रों की सूची और अभ्यर्थियों को बैठने की क्षमता की सूचना से संबंधित जानकारी निर्धारित तिथि तक सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को उपलब्ध करा दें। बाकी चीजें जो लिखी हुई वो आप सबको सारी चीजें पता हैं। तक आपको पता है कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से 28 नवंबर को यूपीटीटी का आयोजन किया गया था, लेकिन पेपर आउट होने के कारण परीक्षा निरस्त कर दी गई, तो बाकी चीजें वही है। तो अब जो है जो पुराने केंद्र बने हुए थे, जैसे कि आपको पता है कि कुछ केंद्रों को छोड़कर बाकी जो भी केंद्र हैं वो वही रहेंगे जो पुराने वाले थे, लेकिन उनकी जांच करना शुरू कर दी गई है कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई पुराने केंद्र में कोई दिक्कत है, अगर दिक्कत होती है तो उसको बदला जाएगा। वहीं पर अगली अपडेट जो आई है ये भी आप देख लीजिए कि गिरफ्तार सचिव के पास अलमारियों की चाबियां, यूपीटीटी की तैयारी में दिक्कत, यानी कि जो पीएनपी सचिव जो है पहले जो गिरफ्तार किए गए थे आ, पेपर रद्द होने के बाद भी उन्हीं के पास जो है चाबियां हैं सारी, तो दिक्कतें कुछ आ रही हैं। क्या है अपडेट देखते हैं। प्रश्न पत्र लीक हो जाने के कारण रद्द की गई उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 को एक माह के भीतर कराने की घोषणा सरकार ने की है, लेकिन तैयारी की प्रक्रिया को देखते हुए इसकी संभावना नहीं है। अभी नई तिथि को लेकर शासन स्तर पर मंथन चल रहा है। इधर परीक्षा कराने को लेकर उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी के नए सचिव ने तैयारी शुरू कर दी है। तैयारी गोपनीय ढंग से की जा रही है।
लोग लेकिन गोपनीय दस्तावेजों को जिन महत्वपूर्ण अलमारियों में रखा जाना है उसकी चाबियाँ पर्चा लीक मामले में गिरफ्तार किए गए निलंबित पूर्व सचिव के पास हैं। मामले की जांच कर रही एसटीएफ पूछताछ कर रही है। पीएनपी के नए सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी परीक्षा कराने की तैयारी में जुट गए हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब की बार जो है सख्ती भी बढ़ा दी गई है और विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेजों भी बनेगी क्या है यूपीडीटी केंद्र। देखो पुराने केंद्र ही रहेंगे लेकिन कुछ केंद्र जो है बदले जाएंगे, उन्हीं को बदल कर जो है डिग्री कॉलेज व विश्वविद्यालयों में बनाए जाएंगे और 500 से कम क्षमता वाले विद्यालय नहीं बनेंगे केंद्र। ये भी बताया गया है कि कम से कम 500 छात्र जो हैं एक केंद्र पर रहेंगे, ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। चलिए वहीं पर अगली अपडेट जो आई है वो भी इसी को लेकर के आई है कि टीटी की परीक्षा केंद्रों का पुनः परीक्षण होगा, जो हम लोगों ने आगे देख लिया है। तो तकरीबन आज हर एक न्यूज़पेपर में जो है यूपीटीटी की परीक्षा को लेकर के कुछ ना कुछ अपडेट जरूर निकल कर आई है। चलिए तो आप यहां पर देख सकते हो। बाकी बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चक्षु पब्लिकेशन जो है सुपर टेट 2022 के लिए अपनी जो है बेस्ट स्टडी गाइड बुक जो है वो लेकर आई है, जिसमें आपको 5000 से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न, साथ ही साथ में आपको समसामयिकी चार महीने की और भी बहुत सारी चीजें इसमें आपको मिल जाएंगी जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगर आप यहाँ पर देखिए तो किस अध्याय से कितने क्वेश्चन आए हैं, हर ईयर में कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, बेहतरीन ढंग से इसको डिजाइन किया गया है। साथ ही साथ इसमें जो है लैंग्वेज भी बहुत अच्छे तरीके से लिखी गई है। चार महीने की करंट अफेयर यानी ये कंप्लीट स्टडी गाइड है जो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, जिसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया, आप वहां से भी ले सकते हो। मार्केट में भी आपको कई जो भी दुकान है जहां पे बुक स्टोर शॉप है, आप वहीं वहां पर भी जाकर आप इसको ले सकते हो। तो बेहतरीन ढंग से इसमें डिजाइन किया गया, चाहे वो रीजनिंग हो या कोई भी और सब्जेक्ट हो, आप यहाँ पर बेहतरीन ढंग से आप देख सकते हो। प्रैक्टिस पेपर भी आपको इसमें मिल जाते हैं, तो आप लोग इसको देखकर ये पता लगा सकते हो किस हिसाब से पेपर जो है एग्जाम में आता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए। और इस साथ साथ मैं आपको बता दूं इनकी जो है एक प्रैक्टिस सेट भी आती है, तो अगर आप चाहो तो प्रैक्टिस सेट को भी आप परचेज कर सकते हो। चलिए तो अगली अपडेट जो है वो है भैया 2000 सॉरी टीजीटी पीजीटी को लेकर के जो है अपडेट है कि भर्तियों के इंतजार में हो गए सीनियर से जूनियर। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने हाल ही में प्रशिक्षक स्नातक स्नातक शिक्षक जो है टीजीटी और पीजीटी 2021 की भर्तियां पूरी की, लेकिन वर्ष 2011 और 13 की तमाम भर्तियां अब तक फंसी हुई हैं। भर्तियां अटकने से अभ्यर्थियों को काफ़ी नुकसान हुआ है। भविष्य में भर्तियां पूरी होने पर जब अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग होगी तो वे बाद की भर्तियों के माध्यम से चयनित अभ्यर्थियों के मुकाबले जूनियर हो जाएंगे और इसका असर उनके वेतन भत्ता पर भी पड़ेगा। इन भर्तियों के लिए अभ्यर्थी वर्षों से चयन बोर्ड के चक्कर लगा रहे हैं। हालांकि चयन बोर्ड ने प्रयास शुरू किए हैं कि किसी भी तरह वर्ष 2022 तक लंबित भर्तियों को पूरा कर लिया जाए। चयन बोर्ड ने वर्ष 2011 में टीजीटी के विभिन्न विषयों के लिए आवेदन लिया था। लिखित परीक्षा के बाद साक्षात्कार हुए, परिणाम आ गए, लेकिन टीजीटी जीव विज्ञान 2011 और लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित नहीं हुआ है। तो ये देख लीजिए, बहुत बड़ी जो है विडंबना है। आप सभी लोगों को पता है कि 2021 की जो भर्ती हुई थी टीजीटी पीजीटी की, वो भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है और छात्र जो है ज्वाइनिंग भी कर लिए हैं। लेकिन जो 2011 और 2013 में जो टीजीटी की भर्ती आई थी उनमें बहुत से सब्जेक्ट के ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन लोगों का अभी तक चयन नहीं आ, नहीं हुआ है या चयन हुआ है तो वो नियुक्तियाँ नहीं पाए हैं। और ऐसे छात्र जो हैं उनकी सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि भाई 2011 से 2021 10 साल तो ये वैसे ही बैठे हैं। लास्ट में जब इनकी ज्वाइनिंग होगी तो ये 2021 वालों से जूनियर होंगे और वेतन और भत्तों पर भी उसका असर पड़ेगा, क्योंकि जो सीनियर होगा उसका वेतन भत्ता ज़्यादा होगा और जो जूनियर होगा उसका कम होगा। तो ये आप देख सकते हैं सभी लोग। चलिए वहीं पर हम बात कर लेते हैं अगली अपडेट को लेकर के। तो अड़सठ हजार पाँच सौ जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती हुई थी, उसके बाद उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती हुई, तो अड़सठ हजार पाँच सौ जो अध्यापक भर्ती थी उनके अभ्यर्थियों को लिए जो है खुशखबरी है। खुशखबरी ये है कि अब वो भी जहां पर चाहेंगे वहां पर वो अपना जो है स्कूल ले सकते हैं। बेसिक शिक्षा परिषद में अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती के दूसरे चरण में चयनित करीब छह हजार से अधिक अभ्यर्थी को मन चाहे जिले में तैनाती दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद बेसिक शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव दीपक कुमार ने विभाग के निदेशक और परिषद के सचिव को सचिव को अभ्यर्थियों से पुनः तैनाती विकल्प लेकर कार्यवाही के निर्देश दिए हैं। परिषद में अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती के पहले चरण में करीब बयालीस हजार अभ्यर्थी चयनित हुए थे। इसके बाद उत्तर पुस्तिकाओं की जांच पर सवाल उठे थे। हाई कोर्ट के आदेश पर सरकार ने उत्तर पुस्तिकाओं की दोबारा जांच कराई तो करीब छह हजार अभ्यर्थियों का और चयन हुआ था। दूसरे चरण में चयनित अभ्यर्थियों को अपनी पसंद के जिलों में तैनाती के अवसर न मिलने पर उन्होंने हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। यहां से अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला आने पर सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की अपील की थी। आ, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को आदेश दिया कि एससी अभ्यर्थियों को उनकी पसंद के जिले में तैनाती का अवसर दिया जाए। तो यहाँ पर आप मामला क्या है आपने पूरा मामला जो है समझ लिया होगा। बाकी अगर आपको पढ़ना है तो आप लोग इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अच्छे से आप लोग इसको पढ़ सकते हो। वहीं पर हम बात करते हैं अगली जो अपडेट है जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर के, जो अभी हाल ही में हुआ था, जिसमें 300 के आसपास प्रधानाचार्य और 1500 के आसपास सहायक अध्यापक भर्ती हुई थी। क्या है अपडेट देखते हैं। विषयवार आरक्षण में उलझी जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती मेरिट। उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने के बाद सफल अभ्यर्थियों की सूची तैयार कर ली है। चयन के लिए सफल अभ्यर्थी की मेरिट शिक्षक गुणांक और परीक्षा के अंक के आधार पर बेसिक शिक्षा निदेशालय ने तैयार की जाएगी। अधियाचन पर विषय और आरक्षण के मुताबिक नियुक्ति देने के लिए विवरण जुटाया जा रहा है, क्योंकि गड़बड़ी पर भर्ती कोर्ट में अटक सकती है। ऐसे में जल्द चयन और नियुक्ति पाने की सोच रहे अभ्यर्थियों का इंतजार करना पड़ सकता है। उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परीक्षा 17 अक्टूबर को कराकर 15 नवंबर को परिणाम घोषित किया। इसमें सहायक अध्यापक पद पर पैंतालीस हजार दो सौ सत्तावन और प्रधानाध्यापक पद पर 1722 अभ्यर्थी सफल हुए। इसकी सूची पीएनपी ने तैयार कर ली है। इस सूची से अब बेसिक शिक्षा निदेशक के स्तर से सहायक अध्यापक के 1504 और प्रधानाध्यापक के 390 पदों पर चयन मेरिट के आधार पर किया जाना है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो भर्ती है ये आरक्षण के मुद्दे पर बहुत ही फूंक फूंक के कदम जो है रखी जा रही है, इसीलिए थोड़ा सा लेट हो रहा है, क्योंकि 15 नवंबर को जो है आप सभी लोगों को पता है इसका रिजल्ट आ चुका था।
और आज जो है 12 दिसंबर हो चुका है और अभी तक जो है इसमें आगे कार्रवाई नहीं बढ़ी है। तो ऐसे में छात्र जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, तो परेशान नहीं होना है। वो जो पीएनपी है, क्योंकि ये काम थोड़ा तेज भी होता, लेकिन पीएनपी में जो है पीएनपी सचिव बदले गए, नए पीएनपी सचिव आए हैं, तो उनका जो है एक ही फोकस है और वो फोकस है यूपी टेट की परीक्षा को करवाने के लिए, ठीक है। अभी इसलिए वो इस पर ध्यान भी नहीं दे पा रहे हैं, जैसे ही उनका ध्यान इधर आएगा तुरंत ही ये खत्म हो जाएगा। तो जो लोग चयनित हैं वो लोग इंतजार करिए, जल्द ही ये भर्ती की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी। वहीं पर हम बात करते हैं अपने अगले अपडेट यानी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर के। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आरक्षण मुद्दा की वजह से लगातार छात्र जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। ऐसे में अनुप्रिया पटेल जो अपना दल की जो है नेता हैं, ठीक है, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने इस पर जो है एक भरोसा जताया है। देखते हैं क्या है। प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती में पिछड़ों के आरक्षण के मुद्दे को हमेशा से उठाने वाली भाजपा के सहयोगी अपना दल की राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल को उम्मीद है कि चुनाव से पहले इस मामले का निस्तारण हो जाएगा। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर वह लगातार प्रदेश सरकार और केंद्र में जिम्मेदार लोगों से चर्चा कर रही हूं। भाजपा नेतृत्व की ओर से आश्वासन भी मिला है कि पिछड़ों को उनका हक दिया जाएगा और विधानसभा चुनाव से पहले ही मामले का परीक्षण करके समाधान कर दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने जातिगत जनगणना कराने के मुद्दे पर भी वार्ता जारी रखने की बात कही है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो यहाँ पर आरक्षण मुद्दा है उसको लेकर के अनुप्रिया पटेल ने बताया है कि विधानसभा चुनाव से पहले इसका जो है निस्तारण कर दिया जाएगा। तो एक बड़ी अपडेट है, जो छात्र वहां पर धरना प्रदर्शन दे रहे हैं उनके लिए तो भाई अच्छी खबर है, क्योंकि वो उनका मेन काम यही है कि जल्द से जल्द ये जो है आ, मामला है वो खत्म हो जाए, ठीक है। तो इतनी सारी आज अपडेट थी मॉर्निंग अपडेट में। अगर अपडेट आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।